जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सब? बहुत दिनों बाद आज वीडियो बना रहा हूं आप सभी के लिए। दोस्तों, भारत सरकार ने 54 chinese apps, जी हाँ, टोटल चौवन chinese apps को बैन कर दिया है आपके मोबाइल फ़ोन से, यानी गूगल प्ले स्टोर से। दोस्तों कौन-कौन से, तो आज हम चर्चा यही करेंगे कि कौन-कौन से ऐसे ऐप्स हैं जो बन, बैन कर दिए गए हैं और क्या आपके मोबाइल में ये सारे ऐप्स मौजूद हैं अभी, तो उन्हीं पे चर्चा करेंगे। आगे जानते हैं कि यह सोर्स न्यूज़ कैसे आई है। तो जो ए एन आई होता है दोस्तों, एशिया न्यूज़ इंटरनेशनल, उसने यहाँ पे एक ट्विटर पे पोस्ट किया कि government of India to ban 54 Chinese apps that pose a threat to India security. उन्होंने बताया कि जो भारत की जो सुरक्षा है, इंटरनल सिक्योरिटी है, उसको जो थ्रेट यानी नुकसान पहुंचाने के जो लिए जो ऐप्स बनाए गए हैं चाइना के द्वारा, उन सभी चाइनीज़ 54 chinese apps को यहाँ पे बैन कर दिया गया है। तो कौन-कौन से ऐप्स हैं वो भी जानकारी ले लेते हैं यहाँ पे। सबसे पहला ऐप है हमारा दोस्तों ऐप लॉक, दूसरा है हमारा सेल्फी ब्यूटी, उसके बाद है beauty camera, Viva video editor है, उसके बाद इक्वलाइजर है, एक गेम है टू एसेस ऑफ टाइम और एक डुअल स्पेस है। ये थे दोस्तों कुछ ऐप्स। साथ ही आगे और ऐप्स के बारे में जान लेते हैं। यहाँ पे पूरी लिस्ट है, इसमें है media player, music player, equalizer, volume booster, music player, cam card है आपका यहाँ पे, आइसोलैंड टू जो गेम आपको मैंने दिखाया, राइज ऑफ किंगडम्स है, ऐपोस सिक्योरिटी नाम का ऐप है, पैरेलल स्पेस है जिसमें एक साथ आप दो तीन ऐप रख पाते थे। उसके बाद आपके बाद विवा वीडियो एडिटर मैंने ऑलरेडी बता दिया है, एक चेस का गेम है, एक ऐप लॉक है और डुअल स्पेस के जितने भी सारे हैं, यहाँ पे डुअल स्पेस के बहुत सारे ऐप हैं, वही ऐप यहाँ पे मौजूद हैं। आगे यहाँ पे जो हम लोग बहुत ज़्यादा यूज करने वाला कॉमन ऐप्स के बारे में बता दूँ, ये है एम पी थ्री कटर, जो एक सॉन्ग को कट करके हम वहाँ से रिंगटोन बनाते थे, वो गया है, बैन हुआ है। Voice recorder charger, bar code scanner है, लाइका कैम है, ईव कोस है, एक्स्ट्रा कैफ्ट है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वंस है, बैड लैंडर्स हैं। और जो इम्पोर्टेंट है इसमें मैं आपको बता देता हूँ, जैसे विंक है, विंक ऐप को हटाया गया है, मून चैट को, real you, cute you pro, और नीचे एक free fire का भी गेम है जिसको भारत सरकार ने बैन किया है यहाँ पे। दोस्तों ये सारी ऐप्स हैं, इनमें से बहुत सारे ऐप्स आपके मोबाइल में भी, फ़ोन में होंगे, जो कुछ देर बाद चलने बंद हो जाएंगे क्योंकि गूगल प्ले स्टोर से गूगल ने इन सभी को एक्सेस बंद कर दिया है। दोस्तों आप जान लिया हमने कि कितने सारे ऐप्स थे यहाँ पे, लेकिन मुख्य रीजन क्या है इन ऐप्स को बैन करने का, आखिर इन ऐप्स को बैन क्यों किया जाता है, सबसे पहली बात तो हम यहाँ पे आएंगे। अब गूगल का क्या स्टेटमेंट है इन ऐप्स को हटाने के लिए, वो भी थोड़ा सा हम जान लेते हैं। On receipt of interim order passed under section 69 A of the IT act, यानी information technology act, IT act जो कानून बनाया गया है उसके अंदर सेक्शन 69 ए के तहत, ये नियम आप जरूर याद रखेंगे, IT act 69 A, section 69 A के तहत जो ये प्रोसेस को अपनाया है गूगल ने, जिसमें जो डेवलपर्स हैं और उनके जो एक्सेस हैं टेम्पोरली रूप से उन एक्सेस को ब्लॉक कर दिया गया है।
आप हो सकता है कि प्ले स्टोर पर ये ऐप्स मौजूद रहेंगे, लेकिन आप किसी तरह से भी इन ऐप्स को एक्सेस नहीं कर पाएंगे, यह गूगल ने एक स्टेटमेंट में कहा है। इन ऐप्स का एक्सेस आपके पास अब नहीं होगा, ये सभी ऐप्स अब नहीं चल पाएंगे आपके मोबाइल में, है ना दोस्तों। तो ये थी गूगल की तरफ से स्टेटमेंट। अब हुआ क्या था, इससे पहले भी ये नियम बनाए गए थे यहाँ पे। इससे पहले क्या नियम बनाया गया था वो जान लेते हैं कि नवंबर 2020 की बात है, आपको याद होगा उस टाइम यह एक्ट बनाया गया था सेक्शन 69 ए IT act के तहत सेंटर ने एक इशू किया था ऑर्डर, है ना, जिसमें 43 मोबाइल ऐप्स को भी बैन किया गया था। It said that action was taken based on the inputs regarding these apps for engaging in activity that are prejudicial to sovereignty and in तो जो आंतरिक सुरक्षा है देश। अब होता क्या है, ये जितने भी चाइनीज ऐप्स हैं आप देख रहे हैं, ये ऐप्स आपको क्या करवाते हैं कि आपको लोकेशन एक्सेस का ऑप्शन आप जरूर यूज करते होंगे तो आपको पता होगा, ये सभी आपसे लोकेशन एक्सेस करवाते हैं, बहुत सारे ऑन करवाते हैं आपसे एक्सेस, जिसके वजह से ये आपके डाटा चोरी करते रहते हैं, जिससे भारतीय सिक्योरिटी को खतरा रहता है। जिसके वजह से ही नवंबर 2020 में सेंटर ने एक ऑर्डर इशू किया था अंडर 16 सेक्शन 69 ए IT act के तहत, जिसके तहत उसके बाद से ही ऐप्स बैन करने चालू हो गए थे। इसमें आपका याद है पबजी भी बैन हुआ था यहाँ पे। तो ये सारे एक्टिविटीज़ में ये सभी मोबाइल ऐप्स लिप्त पाए गए हैं, जिसके वजह से इन सभी ऐप्स को फिलहाल के लिए बैन किया गया है। जो 54 चाइनीज ऐप्स हैं, इन सभी ऐप्स को यहाँ पर बैन कर दिया गया है। तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि है भारत सरकार के लिए, तो कि हमको चाइनीज ऐप्स को बॉयकॉट करना ही होगा, जिसकी वजह से हमें अपने ऐप्स को यूज़ करना है, ज़्यादा से ज़्यादा चाइनीज ऐप्स को ब्लॉक करना है, ताकि क्योंकि वे हमारा डाटा चोरी करते हैं, साथ ही साथ हमारी भारतीय सरकार को थ्रेट भी रहता है, हमारी इंटरनल सिक्योरिटी को भी थ्रेट रहता है। तो ये थी आज की पूरी जानकारी दोस्तों जो निकल के आ रही है। धीरे धीरे और भी जानकारी इस पर आएगी। तो दोस्तों उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। दोस्तों पसंद आई है तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने सभी साथियों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा, क्योंकि सभी के पास ये ऐप्स अभी मौजूद होंगे, तो उनको जानकारी जरूर दीजिए, शेयर जरूर कीजिए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कीजिएगा। टारगेट रखते हैं इस वीडियो का 100 लाइक्स का दोस्तों, और इसी तरह के अन्य वीडियो देखने के चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।